राधे दोस्तों दोस्तों आज का टॉपिक है Chandan Yatra Maha Mahotsava. लेकिन उससे पहले जो हमारे नए दोस्त अभी अभी हमसे कनेक्ट हुए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद ऑल पर क्लिक कर लें और बेल आइकन को भी क्लिक कर लें। मेरे ऑडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। दोस्तों, Chandan Yatra बैसाख के महीने में यानी कि अप्रैल और मई के महीने में शुक्ल पक्ष की जो तृतीया तिथि होती है उसको शुरू होता है और उसके बाद फिर 21 दिनों तक इसको मनाया जाता है। तो मैं दिल्ली के ईस्ट ऑफ कैलाश के Iskcon temple गई थी। वहाँ पर मैंने देखा बहुत लोग Chandan घिस रहे थे। तो मैंने उन भक्तों से बात की कि आप ये क्यों घिस रहे हैं, इतना सारा Chandan घिस घिस के इकट्ठा कर रहे हैं। तो उन्होंने मुझे बताया कि ये जो Chandan का लेप है ये हम भगवान श्री कृष्ण के लिए इसको पीस रहे हैं। ये लेप हम इसीलिए बना रहे हैं कि श्री कृष्ण को इस लेप को लगाया जाएगा और ये अत्यंत ही बहुत ही ज़्यादा भक्ति में क्रिया होती है जो भक्तों द्वारा की जाती है। और Chandan का लेप सर्वश्रेष्ठ लेप होता है, इसीलिए भगवान श्री कृष्ण को ये लेप लगाया जाता है और इस शीतल लेप से सुसज्जित किया जाता है, उनको सजाया जाता है लेप से। लेकिन फिर मेरे मन में एक और सवाल आया कि अप्रैल मई में ही क्यों, वैशाख के महीने में ही क्यों? तो भक्त लोगों ने मुझे बताया कि इसी महीने में बहुत गर्मी पड़ती है हमारे भारत देश में, और ये जो Chandan का लेप है ये शीतलता प्रदान करता है, भगवान को ठंडक देता है, इसलिए हम इसका लेप करते हैं भगवान को। और उनके सारे शरीर में उनको लगाया जाता है, सिर्फ उनकी आंखों को, उनके कमल नयनों को छोड़कर। और यही नहीं दोस्तों, वहाँ पर मोगरे के फूल मंगाए जाते हैं, उनकी माला पहनाई जाती है ताकि कि उनको ठंडक भी लगे और खुशबू भी आए, Chandan की खुशबू, मोगरे की खुशबू। और जब वो Chandan लगाते हैं तो अलग से मालाएं पहनाते हैं, जो सुबह की आरती करके ड्रेस पहनाते हैं वो अलग से पहनाते हैं। उससे पहले जो मंगला आरती होती है उसमें वो आ, माला एक अलग से सेट बना के पहनाते हैं। तो कम से कम तीन सेट बना के वो लोग चेंज करते हैं।
तो मैंने उनसे पूछा कि ये मालाओं के जो तीन सेट आप बना रहे हैं, ये ये हमेशा पूरे साल बनते हैं? तो उन्होंने कहा कि ये Chandan Yatra के लिए ये अलग से बनते हैं और उसके अलावा जो भगवान की आरती होती है सुबह चार बजे उसका सेट बनता है और जो भगवान दिन में उनकी आरती होती है सुबह से शाम तक उसका सेट अलग बनता है। और इतने भक्त लोग इतनी सेवा करते हैं, निस्वार्थ सेवा करते हैं, उनको बस एक उत्सुकता रहती है कि कैसे भी हमें चाहे एक फूल डालने के लिए मिल जाए, चाहे थोड़ा सा Chandan घिसने को मिल जाए, पर मिल जाए, कुछ भी भगवान की सेवा मिल जाए, कैसे भी हम भगवान के लिए उनको सजाएं और बनाएं। और इस वक्त ना बहुत भीड़ थी। मैं जब गई वहाँ पर तो बहुत बाहर से भी भक्त लोग आए हुए थे और वहाँ पर वो लोग कोई कीर्तन कर रहा था, कोई नाच रहा था। भगवान को सब अपना अपना समझ के उनके साथ बहुत अपनापन से उन भक्त लोग खुश हो रहे थे भगवान को देख के, उनके दर्शन पाकर।
और मुझे भी ये सौभाग्य मिला भगवान के दर्शन करने का और बहुत आनंद आया भगवान के दर्शन करके। इसीलिए मुझे लगा कि मुझे आपसे शेयर करना चाहिए, तो मैंने आज ये शेयर करा है। आज के लिए इतना ही। और हाँ, भूलिएगा मत, सब्सक्राइब करना है मेरे चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना है। तो आज के लिए इतना ही, जब तक के लिए राधे राधे।